Good morning, this is the second video of fraction. Fraction की सेकंड वीडियो है। कल हमने फर्स्ट वीडियो में क्या क्या डिस्कस किया था बेटा? हमने डिस्कस किया था आपके पास लाइक फ्रैक्शंस, अनलाइक फ्रैक्शंस, आपका proper fraction, improper fraction, improper fraction को मिक्स फ्रैक्शन में कन्वर्ट करते हैं। ये सारी की सारी चीजें हमने डिस्कस की थी। I hope आपने पूरी पिछली वीडियो देखी होगी, अदरवाइज आप देखेंगे तो आप डाउन उसमें जाएंगे आप डिस्क्रिप्शन में, तो डिस्क्रिप्शन में आपको प्लेलिस्ट दिखेगी, प्लेलिस्ट में जाके आप वहां जाके सारी वीडियोस को देख सकते हैं और साथ में इस चैप्टर को भी प्रॉपर तरीके से वहां पे समझ सकते हैं। क्लियर है? तो देखिए इसमें क्वेश्चन आपका Apla type 50 pages of a book containing 100 pages. ठीक है, क्वेश्चन आपका Apla type 50 pages of a book containing 100 pages, containing 100 pages. क्या करा उसने? 50 पेज टाइप करे जिस बुक के 1000 पेज है। Meenu type 25 pages. Meenu ने कितने पेज टाइप करे? Meenu type 25 pages of the same book. Who type more? तो ये आपका क्वेश्चन है, who type मोर, किसने टाइप ज्यादा किया? क्लियर है? तो आपके पास ए आपका है Apla, B Meenu, C both, D none. तो इसमें क्वेश्चन तो कुछ पूछने वाला ऐसा कुछ था नहीं इसमें, तो आपको साफ साफ दिख रहा है कि भी 100 पेज में से 100 में से अगर मैं देखूं तो 50 एक ने टाइप कर लिए, बच्चे दूसरे ने 25 टाइप किए, तो किसने, जो अपला ने किए या फिर मीनू ने किए, तो अपला ने अंडरस्टूड है ज्यादा पेज टाइप किए होंगे। क्या किए होंगे? ज्यादा पेजेस टाइप किए होंगे। क्लियर है? आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है 1/3 प्लस 2/3। आपको बताना है कि इसमें क्या निकल के आएगा। ऑप्शन है आपका A 1, B 2, C 3 या डी नन। तो देखिए बेटा यहाँ पे आपके कौन से फ्रैक्शन है? लाइक फ्रैक्शन है। कैसे फ्रैक्शन है? लाइक फ्रैक्शन है। लाइक फ्रैक्शन क्या खासियत होती है? इनके डिनोमिनेटर सेम होते हैं। डिनोमिनेटर सेम है, 3 का 3, न्यूमरेटर नॉर्मल ऐड हो जाएंगे 1 प्लस 2, तो 3/3 कैंसिल आउट होके 1 आ जाएगा। आंसर क्या आ गया? 1। ये आपके कौन से फ्रैक्शन थे? Like fraction. Like fraction में आपके पास नॉर्मल ऐड हो जाता है, डिनोमिनेटर सेम रहता है। क्लियर है? अगला देखिए आपके पास, अगले में आपके पास क्या बोला गया है? 1/3 प्लस 1/3 प्लस 1/3। आपसे पूछा गया इसमें क्या निकल के आएगा आंसर? A 1, B 2, C 3। ठीक है, तो देखिए तीनों का लाइक फ्रैक्शन है। अब आपका 1 प्लस 1 प्लस 1 तो कितना हो जाएगा? 3/3, 3 से 3 कट जाएगा, आपका आंसर क्या आ जाएगा? 1। आपका आंसर क्या आ गया बेटा? आपका 1 आ गया। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पे 5/4 माइनस 1/4। तो देखिए 5/4 माइनस 1/4, अगर क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो आप देखिए कैसे फ्रैक्शन है, लाइक फ्रैक्शन है, तो लाइक फ्रैक्शन है तो 4 आ जाएगा नीचे, ठीक है, ऊपर एज it is वाले आ जाएंगे 5 माइनस 1 that means 4/4, और क्या आंसर आ गया आपका 1 आ गया। क्या आंसर आ गया आपका बेटा, 1 आ गया। क्लियर है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट देखते हैं हम लोग यहाँ पे, देखिए समझ आ रहे होंगे आप लोगों को, 8/10 माइनस 3/10, 8/10 माइनस 3/10। तो देखिए बेटा 10 आ गया आपका एलसीएम, एलसीएम आपका क्या आ गया 10 आ गया, ठीक है। और आपके लाइक फ्रैक्शन है, कैसे फ्रैक्शन है, लाइक, तो देखिए 10 आ गया, तो आपके पास देखिए 8 माइनस 3, तो 8 माइनस 3 क्या आ जाएगा 5/10, 5/10 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1/2, 5/10 की वैल्यू कितनी हो जाएगी 1/2। क्लियर है। देखिए नेक्स्ट देखिए हम यहाँ पे 1 माइनस 1/2, तो देखिए इसके नीचे कुछ नहीं होता, वहां पे क्या कंसीडर कर लेते हैं, उसके डिनोमिनेटर में क्या कंसीडर करते हैं 1, क्या कंसीडर करते हैं बेटा 1। तो देखिए आप इसको पहले लाइक फ्रैक्शन बनाएंगे, कैसे बनाएंगे, इसके डिनोमिनेटर में 1 है, 2 लाना है, तो क्या करेंगे पहले 2 से मल्टीप्लाई डिवाइड करते हैं। क्या करा इसको 2 से ऊपर मल्टीप्लाई किया है, 2 से ऊपर मल्टीप्लाई किया, 2 से नीचे मल्टीप्लाई किया, अगर कट करेंगे तो वापस 1 आ जाएगा। अब देखिए दोनों में 2 है, ठीक है, और 2 माइनस 1 तो कितना हो जाएगा 1/2, क्या आ जाएगा 1/2 आ जाएगा। समझ आ गया आपको बात, ठीक है। नेक्स्ट देखते हैं 0/1 प्लस 0/1, तो 0/1 प्लस 0/1, तो 0 प्लस 0 इक्वल टू 0। ये भी आपको पहले बताया हुआ है कि 0/1 समथिंग बाय समथिंग बाय 0 not defined होता है, और 0 बाय समथिंग आपका 0 आता है, 0 बाय समथिंग 0 आता है, और समथिंग बाय 0 not defined होता है आपको, ये आपको ऑलरेडी हमने डिस्कस किया हुआ है। क्लियर है। आगे देखते हैं बेटा 8/15, 8/15 माइनस आपको फाइंड आउट करना क्वेश्चन मार्क 7/15। क्लियर है। अब देखिए कैसे फाइंड आउट करते हैं, यहाँ पे ध्यान से सुनिएगा। 8/15 जो क्वेश्चन मार्क वाला पार्ट है उसको उधर ले जाएंगे, 7/15 को उधर लाएंगे, नेगेटिव का आ जाएगा, 7/15 नेगेटिव का, क्वेश्चन मार्क आपका उस साइड चला गया। क्लियर है। क्वेश्चन मार्क नेगेटिव का था, उधर जाके आपका इस साइड जब जाएगा क्वेश्चन मार्क तो साइन चेंज हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। ये आपका पॉजिटिव है, इधर आएगा साइन चेंज हो जाएगा, नेगेटिव हो जाएगा। तो आपका क्या आ गया 15, देखिए लाइक फ्रैक्शन है, ऊपर 8 माइनस 7 आ गया और ये आपका क्वेश्चन मार्क है। 8 माइनस 7 कितना हो जाएगा बेटा, 8 माइनस 7 1 हो जाएगा, 1/15, तो क्वेश्चन मार्क, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी होगी आपकी, क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी आ गई आपकी 1/15, कितनी आ गई बेटा आपकी 1/15 आपकी वैल्यू आ चुकी है। ठीक है, नोट डाउन करिए इसे अच्छे से। अभी सारे के सारे आपके एमसीक्यू बेस्ड है, मैं एमसीक्यू आपको जानबूझ के नहीं लिखवा रहा because MCQ में टाइम वेस्ट हो जाता है, आप इसको समझते जाइए। ठीक है, एडिशनल क्वेश्चन है, पहले आपकी बुक मैंने practice करवाई हुई है, बुक को आप देख सकते हैं। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में जाके स्टार्टिंग में बोला मैंने आप लोगों को। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका question mark minus 1/4 equal to, 1/4। तो देखिए क्वेश्चन मार्क 1/4 उस साइड जाएगा आपका 1/4 प्लस 1/4 क्वेश्चन मार्क, तो आपका 4 आ गया, ये आपका ऊपर 2 आ गया, तो क्वेश्चन मार्क की वैल्यू कितनी होगी 1/2। कितनी वैल्यू आ गई आपकी 1/2 वैल्यू आ गई। क्लियर है। नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट अगर आप देखते हैं question mark plus 2/7 equal to 5/7, question mark 5/7 minus 2/7। तो देखिए 5/7 है, उस साइड जाएगा आपका क्या हो जाएगा -2/7। क्लियर है। तो 7 आपके पास आ गया, 5 - 2 3, 5 - 2 कितना हो गया आपका 3 हो गया। तो क्वेश्चन मार्क आंसर क्या आ गया आपका 3/7 आ गया। क्या आ गया आपका आंसर 3/7 आपका रिक्वायर्ड आंसर हो गया। क्लियर है। दोबारा देखिए बेटा आप लोगों का, ये आपकी वैल्यू जब साइन चेंज करती है, कोई भी वैल्यू आपकी left to right, right to left move करती है तो उसके साइन चेंज होते हैं। पॉजिटिव का साइन था, नेगेटिव का आ गया, नेगेटिव का होता तो किसका आ जाता, पॉजिटिव का आ जाता है। क्लियर है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग, थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन है। 25/7 माइनस 15/5, 25/7 माइनस 15/5 नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका। तो इसमें देखिए, इसमें आपको निकालना है कि आपको क्या आंसर आएगा। तो देखिए सबसे पहले आप लोगों को डिनोमिनेटर सेम करने हैं। डिनोमिनेटर कैसे सेम करते हैं बेटा, यहाँ 5 है तो देखिए 25 को 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, यहाँ दोनों तरफ 5 से मल्टीप्लाई कर दीजिए। यहाँ 15 है तो यहाँ पर इसके नीचे 7 है तो यहाँ दोनों तरफ 7 से मल्टीप्लाई कर दीजिए, 5 × 7। अगर आप देखेंगे 125 और ये आपका 35 आ गया, ये आपका 15 105, ये आपका 35 आ गया। समझ आई बात आपको? क्या किया हम लोगों ने, हम लोगों ने डिनोमिनेटर सेम किया। हम लोगों ने क्या किया बेटा, यहाँ पे डिनोमिनेटर सेम किया हम लोगों ने। क्लियर है। तो देखिए अगर आप देखेंगे तो 25/7 था तो 35 लाने के लिए 5 को दोनों से मल्टीप्लाई किया, यहाँ 35 लाने के लिए 7 को दोनों से मल्टीप्लाई किया। क्लियर है, कोई दिक्कत? अब देखिए 125, 5 5 0 2, तो 20/35 आ गया, 20/35, 5 4 20, 5 7 35। तो आंसर क्या आ गया आपका 4/7 आपका रिक्वायर्ड आंसर आ गया। 4/7 आपका क्या आ गया, रिक्वायर्ड आंसर आ गया। क्लियर है। एक बार दोबारा देख लेते हैं यहाँ पे 25 5 125, ठीक है, 15 7 105। आपके पास यहाँ पे देखिए दोनों का एलसीएम सेम हो गया, माइनस करेंगे तो 5 5 0 105 115 125, 5 5 0 20 आ गया, 5 4 20 5 7 25। आप सॉल्व होने के बाद आंसर क्या आ गया 4/7 आपका आंसर आ गया। क्लियर है। 4/7 आपका क्या आ गया बेटा, यहाँ पे आंसर आ गया। क्लियर है, कोई दिक्कत आप लोगों को? ठीक है, I hope आपको पूरा का पूरा समझ आ रहा होगा। ठीक है, अब आगे देखते हैं हम लोग यहाँ पर क्वेश्चन हमारे पास मिक्स फ्रैक्शन का क्वेश्चन है। तो इसको देखिए मिक्स फ्रैक्शन के क्वेश्चन में आपके पास 1 1/2 प्लस 2 1 by half equal to find out करना है। तो देखिए सबसे पहले इसको किसमें कर लीजिए, मिक्स इम्प्रॉपर में करिए, यहाँ मल्टीप्लाई, यहाँ प्लस 2 1 जा 2 प्लस 1 3 बाय 2, 2 2 जा 4 प्लस 1 5 बाय 2, 2 आ जाएगा, 3 प्लस 5, 5 प्लस 3 कितना हो जाएगा 8 बाय 2। तो आंसर क्या आ गया आपका 4। आंसर क्या आ गया आपका 4 आ गया। क्लियर है? एक मेथड तो ये आपका। सेकंड देखिए इसे सम कम करते हैं तो आपने 1 1 बाय 2 प्लस 2 1 बाय 2, आपने पहले जो आपके नॉर्मल वैल्यूज है उनको ऐड कर लेना है, ठीक है। फ्रैक्शन वाली वैल्यू नहीं, जो नॉर्मल है। 2 प्लस 1 आपका 3 आ गया, प्लस अब आपकी फ्रैक्शन वाली वैल्यू को आपने ऐड करना है। ध्यान से सुनिएगा बेटा क्या करना है। पहले आपकी नॉर्मल वैल्यूज को आपने ऐड किया, 2 प्लस 1 3 हो गया, प्लस अब आपकी फ्रैक्शन वाली वैल्यूज है, फ्रैक्शन वाली वैल्यूज को हमने ऐड कर लिया, 3 प्लस 1 बाय 2 प्लस 1 बाय 2 कितना हो जाएगा 1 हो जाएगा आपके पास, और 3 प्लस 1 क्या आ गया 4 आ गया। तो जिस तरीके से आपको बेटर सुटेबल लगे आप उस तरीके से क्वेश्चन कर सकते हैं। हमने फर्स्टली यहाँ पे नॉर्मल इम्प्रॉपर में कन्वर्ट करके किया, यहाँ पे हम लोगों ने मिक्स फ्रैक्शन के पहले आपकी जो वैल्यूज थी इंटीजर वैल्यूज को ले लिया, उनको ऐड कर लिया, प्लस फिर इनकी जो फ्रैक्शन वैल्यू को ऐड कर लिया और नॉर्मल सॉल्व करके हमारा आंसर आ गया। क्लियर है? नोट करिए। ओके क्लास, I hope आपको सारे के सारे क्वेश्चन अच्छे समझ आए होंगे, और आपको पूरी वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, और फर्स्ट टाइम अगर आप वीडियो को देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि जो भी नेक्स्ट वीडियो आए उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। ठीक है, स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ठीक है, चलिए बेटा इसको आप कल हम बाकी जो क्वेश्चंस को कल हम डिस्कस करेंगे। Thank you, have a nice day.